नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है महाशक्तिशाली टोटके यूट्यूब चैनल में दोस्तों आप हम आपको बताएंगे कि कब क्या कहां और कैसे करना है कुछ ऐसे टोटके कुछ ऐसे उपाए जो आपके जीवन की हर तरह की परिशानी को दूर कर देंगे तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर जिसे की आपको हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे दोस्तों आज हम आपके लिए लाएं हैं एक ऐसा ही महाशक्तिशाली टोटका अगर आप भी पती का प्यार पाना चाहते हैं तो ये रत्न आपकी मदद करेगा आएज शुरू करते हैं ये उपाए दोस्तों पती-पत्नी का रिष्टा बहुत नाजुक और प्रेम से परिपूर्ण होता है समाज में किसी भी इस्त्री का जीवन पती सुख के बिना अधूरा समझा जाता है पती के संग्रक्षण में ही एक इस्त्री स्वयम को सुरक्षित समझती है इस पवित्र रिष्टे में आपसी प्रेम के साथ-साथ विश्वास का होना भी बहुत जरूरी है लेकिन कई बार बिना किसी कारण के ही पती-पत्नी के बीच खट-पट होने लगती है वैवाहिक जीवन में अशान्ती का कारण कई बार ब्रहसपती की कमजोर स्थिती भी होती है अगर आपकी कुंडली में गुरू कमजोर है और इस वज़े से आपको अपने पती से प्रेम नहीं मिल पा रहा है तो आपको पुखराज रत्न धारन करने से लाब होगा अगर कुंडली में गुरू नीच का हो तो गुरू से संबंधित वस्तुओं का दान कर सकते हैं दोस्तों इस्त्रियों के जीवन में पती सुख का कारक ब्रहसपती होता है इसलिए कुंडली या हाथों की रेखा में अशुब ब्रहसपती के कारण पती सुख में कमी आती है गुरू का रत्न पुखराज धारन करने से भाग्य में बृद्धी होती है और इसे भाग्य को बढ़ाने वाला रत्न कहा जाता है ऐसा कहा जाता है कि पुखराज रत्न को धारन करने वाले व्यक्ति के घर में कभी भी दरिद्रता का वास नहीं होता उसके उपर सदा मालक्ष्मी का आशिरवाद बना रहता है अगर किसी बच्चे की पढ़ाई में दिक्कत आ रही है या उसका दिमाग कमजोर है तो उसे पुखराज रत्न अवश्य धारन करना चाहिए पुखराज रत्न धारन करने से मान समान में भी विद्धी होती है निसंतान दमपत्यों को भी पुखराज रत्न पहनने से लाव होता है अगर किसी का बार-बार गर्भ पात हो रहा है या किसी और वज़े से गर्भ की हानी हो रही है तो पुखराज रत्न धारन करने से आपको ये परिशानी दूर हो जाएगी आईए जानते हैं कैसे करें पुखराज रत्न धारन दोस्तों पुखराज गुरु का रत्न है इसलिए इसे गुरुवार के दिन ही धारन करना शुब होता है आप इसे तरजनी उंगली यानि की index finger में सोने में जड़वा कर पहन सकते हैं अगर सोने में इस रत्न को नहीं जड़वा सकते हैं तो आप चांदी या पंच धातु में पुखराज को पहन सकते हैं गुरु विवाह का कारक है। इसलिए गुरु का ये रत्न विवाह संबंधी सभी मुश्किलों को दूर करता है। पती के प्यार को पाने में। आप अपनी राय व सुझाव हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा जादा से जादा दोस्तों और परिवार जनों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक महाशक्तिशाली टोटके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखती रहिए महाशक्तिशाली टोटके चैनल।